नमस्कार, in twenty four news में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रदीप शर्मा। आइए एक नजर डालते हैं अब तक की दस बड़ी खबरों पर। केंद्रीय मंत्री और उत्तर Mumbai लोकसभा क्षेत्र से भाजपा उम्मीदवार पीयूष गोयल ने दिया बड़ा बयान। कहा, विपक्ष कुछ भी कह दे लेकिन ये जनता की है आवाज जो तय करती है कि परिणाम क्या होने वाला है और जनता ने मन बना लिया है कि वो पीएम मोदी के हैं साथ। महाराष्ट्र में भीषण गर्मी से मिल सकती है राहत। मौसम विभाग ने लातूर और नांदेड़ जिलों में बारिश को लेकर जारी किया अलर्ट। इक्कीस मई तक तेज हवाओं के साथ बारिश होने की जताई आशंका। Mumbai के शिवाजी पार्क में एन डी ए की रैली में मनसे प्रमुख राज ठाकरे और पीएम नरेंद्र मोदी एक ही मंच पर पहली बार आए नजर। एन डी ए की रैली में प्र... मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने पीएम मोदी की जीत का दिया वादा। कहा कि पंडित नेहरू के बाद तीसरी बार पीएम बनने वाले हैं नरेंद्र मोदी का हम करते हैं स्वागत। बॉम्बे हाईकोर्ट ने हैदराबाद के एक दंपति को अपने सात महीने के गोद लिए बच्चे से सप्ताह में छह दिन रोजाना तीन घंटे मिलने की दी अनुमति। न्यायमूर्ति संदीप मारने और न्यायमूर्ति नीला गोखले की अवकाश पीठ ने पारित अपने आदेश में किया संशोधन। उन्हें रोजाना बारह घंटे मुलाकात का दिया था आदेश। शिवसेना यू बी टी के सांसद संजय राउत ने Mumbai में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रोड शो की की आलोचना। बी जे पी के रोड शो का खर्च Mumbai महानगर पालिका पर उठाने का लगाया आरोप। रोड शो के लिए बी एम सी ने तीन करोड़ छप्पन लाख रुपए किए खर्च। बी एम सी ने किया आचार संहिता का उल्लंघन, उसके लिए बी जे पी नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ दर्ज की जानी चाहिए शिकायत। संयुक्त राष्ट्र के साथ काम करते समय इस सप्ताह की शुरुआत में गाजा के रफा क्षेत्र में मारे गए भारतीय सेना के पूर्व अधिकारी कर्नल वैभव अनिल काले का महाराष्ट्र के पुणे में हुआ अंतिम संस्कार। पूरे राजकीय सम्मान के साथ कर्नल वैभव अनिल काले को दी गई अंतिम विदाई। महाराष्ट्र के बीड़ जिले से एक हैरान कर देने वाली खबर आई सामने। बीड़ पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए फरार पुलिसकर्मी के घर से एक करोड़ कैश और सोना किया बरामद। भ्रष्टाचार के मामले में फरार आरोपी पुलिस निरीक्षक हरिभाऊ खाड़े के फ्लैट और एक दुकान से संबंधित संपत्ति के दस्तावेज किए जब्त। आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल द्वारा मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के पी ए विभय कुमार पर मारपीट का लगाए गए आरोपों पर शिवसेना यू बी टी नेता प्रियंका चतुर्वेदी का बयान। कहा, इस मुद्दे को चुनाव के दौरान दी जा रही है राजनीतिक हवा, उम्मीद है सच्चाई जल्द आ जाएगी सामने। महाराष्ट्र के भिवंडी में आयोजित इंडिया गठबंधन की रैली को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने किया संबोधित। कहा, अगर केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार बनी तो जेल में होंगे विपक्षी नेता। वैसे तो नहीं बनेगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरी बार सरकार, लेकिन अगर बनी तो शरद पवार, सुप्रिया सुले, आदित्य ठाकरे और उद्धव ठाकरे होंगे जेल में।
शिवसेना नेता संजय राउत ने मनसे प्रमुख राज ठाकरे पर साधा निशाना, कहा राज ठाकरे बीजेपी या संघ किसकी शाखाओं में जाएंगे, राज ठाकरे की शाखाएं हैं कहां, राज ठाकरे मोदी के चरणों में हो गए हैं विलीन। कल मोदी बाला साहब ठाकरे के स्मारक पर गए थे, यह बाला साहब ठाकरे और महाराष्ट्र का है अपमान। बाला साहब के स्मारक पर श्रद्धा सुमन अर्पित करने का पीएम मोदी ने किया नाटक, बाला साहब ने मोदी को दिया है श्राप। मेरे साथ बस इतना ही। अन्य ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहें in twenty four news. In twenty four news को सोशल मीडिया के platform YouTube, Instagram, Facebook, Twitter पर लाइक करना, सब्सक्राइब करना, फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।